हेलो एवरीवन, तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे जैसे कि कल हमने डिस्कशन किया था दोस्तों कि मार्केट में यहाँ से रिजेक्शन आ सकता है और आपने देखा हमारे जितने भी टारगेट के लेवल थे सभी हमें देखने के लिए मिले निफ्टी के अंदर। अगर हम बात करें Banknifty की, तो Banknifty में भी आप देखेंगे हमने कल यहाँ पर एक पैटर्न बनाया था, ठीक है। तो मार्केट एग्जैक्टली ऊपर तो नहीं खुला, बट इस पैटर्न के देखेंगे नीचे ब्रेकडाउन हुआ और जो हमारा लेवल था दोस्तों, जो हमने सपोर्ट लेवल मार्क किया था कि अगर ये टूटा तो अच्छा डाउन साइड जाएगा, उसके बाद हमने जो लेवल्स मार्क किए थे वहाँ से भी ज़्यादा मार्केट नीचे की तरफ चला गया है। अभी अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे Finnifty की, तो Finnifty भी आप देखेंगे इसमें भी सेम पैटर्न जैसे कि हमारा Banknifty में था, उसमें भी अगर आप देखेंगे तो सेम ही पैटर्न था दोस्तों। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये लो हमने मार्क किया था 20,200 के अराउंड, अगर ये टूटा दोस्तों तो अच्छा नीचे जाएगा और आपने देखा मार्केट काफ़ी अच्छा नीचे गया और इसमें भी हमारे एक दो पूरे दोनों टारगेट कंप्लीट हो चुके हैं। हे गाइस, अनूप कुमार या welcome to my channel. तो दोस्तों चलिए कल के मार्केट का डिस्कशन कर लेते हैं और देखते हैं कल मार्केट कैसे वर्क कर सकता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे एफ I S का डेटा। तो अगर हम एफ I S के डेटा में आ जाएंगे यहाँ पर, तो आप देखेंगे एफ I S में सबसे हाईएस्ट अगर आप देखें यहाँ पर, तो आज एफ I S ने सेलिंग की है दोस्तों 1877 करोड़ की। एंड अगर आप डी I S देखेंगे दोस्तों तो डी I S ने बहुत ही कम बाइंग की है, मतलब आज हमारे मार्केट में सपोर्ट ही नहीं था डी I S का, ठीक है। एंड एफ I S तो कंटिन्यूसली पहले से यहाँ पर सेल कर रहे थे, तो आज भी उन्होंने सेलिंग किया, तो मार्केट काफ़ी अच्छा दोस्तों आपको डाउन साइड देखने के लिए मिल गया है, ठीक है। अभी आ जाएंगे हम निफ्टी पे वापस एंड एनालिसिस करेंगे कल का। यस एवरीवन, तो ये निफ्टी का चार्ट है डेली टाइम फ्रेम पे। अगर आप देखेंगे काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल है नेगेटिव की, लेकिन यहाँ पर अगर आप प्राइस एक्शन देखेंगे तो मार्केट नीचे गया, उसके बाद यहाँ पर बायर्स का सपोर्ट मिला है, ओके। अगर हम 50 मिनट के टाइम फ्रेम पे आ जाएंगे और कल का एनालिसिस देखेंगे तो हमने एक ट्रेंड लाइन मार्क करी थी, उसके अकॉर्डिंग आपको अब यहाँ पर दिखेगा एक पैटर्न, ओके। तो वो कैसे बनेगा, देखिए यहाँ पे मार्क करेंगे ये इसको इस तरीके से और आपको दिखेगा एक एग्जैक्टली डिक्लाइन पैटर्न के अंदर मार्केट चल रहा है। तो कल का हमारा ट्रेड की स्ट्रैटेजी क्या रहेगी इसमें, देखिए आपके पास कल के लिए ये सपोर्ट लेवल है, ओके। तो गाइस अगर कल मार्केट गैप डाउन खुलता है, फ्लैट ओपन होकर नीचे की तरफ आता है, स्कैल्पिंग का पुट साइड का ट्रेड कर सकते हैं इस लेवल तक, मतलब 19,424, ये जो हमारा सपोर्ट लेवल है सिर्फ यहाँ तक, ओके। इसके बाद दोस्तों मार्केट यहाँ से बुलिश हो सकता है एंड दोबारा से इस चैनल के अपसाइड तक जा सकता है, जो कि हमारा टारगेट का लेवल दिखा रहा है 19,700। तो इस तरीके से हम कॉल साइड का ट्रेड भी कर सकते हैं एंड पुट साइड का ट्रेड भी कर सकते हैं। अगर ये लो टूट जाता है दोस्तों 19,424, तो आपका जो इसमें नेक्स्ट टारगेट का लेवल रहेगा वो रहेगा ये ट्रेंड लाइन, जो हमारी दोस्तों ये ट्रेंड लाइन चल रही है, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन हमारा नेक्स्ट टारगेट का लेवल रहेगी। और ध्यान रखें इसके नीचे अगर रीटेस्ट होकर सस्टेन होता है तो हम फर्दर पुट साइड की तरफ की एंट्री ले पाएंगे। एंड इस कंडीशन में दोस्तों जो अपना टारगेट का लेवल बनेगा वो यहाँ पर हम देख लेते हैं क्या बन सकता है। तो जिसको भी अगर आप हमारे चैनल पे दोस्तों पहली बार आ रहे हैं तो आपको ये ट्रेंड लाइन मार्क करके दिखा देते हैं कहाँ से मार्क की हुई है। ये देखिए हमने यहाँ से मार्क कर रखी है दोस्तों 21 मार्च से, ठीक है। यहाँ से अच्छा सपोर्ट दे रहा है मार्केट को और अभी इसी के आसपास हैं हम, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके नीचे अगर रिटेस्ट होकर सस्टेन होता है तभी हम यहाँ पे फर्दर पुट साइड जा पाएंगे। अगर हम इसका टारगेट का लेवल देखें जो अभी हमने डिस्कशन जो अभी हमने डिस्कशन किया है उसके अकॉर्डिंग, तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट मार्केट इस लेवल तक डाउन साइड आ सकता है 19,318। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन करता है दोस्तों 19,424, तो आपका नेक्स्ट टारगेट का लेवल 19,318 तक रहने वाला है। ओके, एंड अगर मार्केट कल गैप अप वगैरह खुलता है तो यहाँ पर कॉल साइड का भी ट्रेड एग्जीक्यूट किया जा सकता है, लेकिन थोड़ा सा मार्केट अगर पहले नीचे आ जाए तो काफ़ी अच्छा हमें इसमें ट्रेड चलता हुआ दिख सकता है कॉल साइड की तरफ, ठीक है। यहाँ से अगर ऐसे रिवर्सल होता है जैसे हमने इसमें पैटर्न बनाया है, कल एक्सपेक्टेशन है कि थोड़ा सा मार्केट नीचे ही खुले दोस्तों तो काफ़ी अच्छा कॉल साइड का ट्रेड मिल सकता है। यहाँ से अगर मार्केट में रिवर्सल दिखता है तो, अदरवाइज इस ट्रेंड लाइन से हमें एक रिवर्सल का ट्रेड मिल सकता है। अगर गैप अप खुला मार्केट तो डेफिनेटली फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन मार्क कर लीजिएगा 19,555। गैप अप अगर इसके ऊपर खुलता है वेट कर लीजिएगा, यहाँ पे अगर रिटेस्ट होकर रिवर्स होता है तो आप कॉल साइड जा सकते हैं, अदरवाइज पहली कैंडल का ब्रेकआउट के बाद कॉल साइड का ट्रेड ले सकते हैं, लेकिन क्वांटिटी वहाँ पर आपको कम रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये अपना निफ्टी का एनालिसिस है। अगर हम इसमें ओ आई डेटा देख लें निफ्टी का, तो ओपन इंटरेस्ट देख लेंगे निफ्टी का। यहाँ पर अगर आप देखेंगे कल निफ्टी में एक्सपायरी है, अगर पीसीआर वैल्यू देखेंगे तो 0.56 बहुत ज़्यादा नेगेटिव है मार्केट। ओके, एंड अगर हम देखें 19,800 यहाँ पर कॉल साइड की तरफ ओआई डेटा है, एंड पुट साइड अगर हम देखेंगे तो काफ़ी डिफरेंसेस हो गए, 19,000 पर आ गया। कल तक यहाँ पे 200 पॉइंट की रेंज थी, अभी यहाँ पर 800 पॉइंट की रेंज दिखा रहा है। ओके, तो यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा लेवल है, यहाँ पे ये हमारा सपोर्ट लेवल है, इसके नीचे रिटेस्ट होकर सस्टेन हुआ तो 19,318 हमारा एक लेवल है जहाँ से मार्केट सपोर्ट ले सकता है। और अगर हम 19,000 ओआई डेटा के अकॉर्डिंग देख लें तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर देखिए एक फिर नेक्स्ट टारगेट का लेवल 19,235, मतलब काफ़ी आपको लेवल्स मिलेंगे। एक लेवल आपका ये है यहाँ पे 19,025, मतलब 19,000 तक पहुँचने के लिए आपको तीन पड़ाव पार करने पड़ेंगे, ठीक है। तो काफ़ी ये सपोर्ट वर्क कर सकते हैं दोस्तों। तो 19,000 फिलहाल तो अभी इतना लंबा ट्रेड मत देखना, ठीक है। यहाँ पे अगर रिटेस्ट होकर सस्टेन हो तो 19,318 बहुत ही अच्छा सपोर्ट लेवल है। आगे अभी banknifty का अगर आप एनालिसिस देखेंगे तो उसमें आपको पता चल जाएगा क्यों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे अब हम banknifty की। यस एवरीवन, अगर आप देखेंगे यहाँ पर banknifty का चार्ट पैटर्न, अगर आप इसमें डेली टाइम फ्रेम की कैंडल देखेंगे तो यहाँ पर बनी है एक इनडिसाइसिव कैंडल, और इसके बेस पे आप ना ही कॉल साइड जा सकते हैं ना ही पुट साइड जा सकते हैं एग्रेसिवली। तो हम ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करेंगे, तो जी हम ट्रेड ऐसे एग्जीक्यूट करेंगे कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आ जाएंगे पहले। ओके, एंड अगर आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों तो हमारे पास एक तो ये सपोर्ट लेवल है बहुत अच्छा जो कि हमारा आज के मार्केट ने लगाया है, ठीक है। इसके बाद एक नेक्स्ट सपोर्ट का लेवल है हमारा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है हमारे लिए, जो कि 44,537।
ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करेंगे इसमें, तो देखिए कल अगर मार्केट गैप डाउन या फिर फ्लैट ओपन होकर नीचे की तरफ आता है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। उसके बाद अगर रिवर्स होता है तो कॉल साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट किया जा सकता है। टारगेट का लेवल रहेगा आपका, ये हमारी जो ट्रेंड लाइन आ रही है 45,553 के अराउंड जाके टच कर सकती है। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं दोस्तों तो यहाँ पे देख लीजिए हमने ये ट्रेंड लाइन मार्क कर रखी है, थोड़ा सा हायर टाइम फ्रेम में जाके दिखाना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे हमने मार्क कर रखी है ट्रेंड लाइन और काफ़ी अच्छा सपोर्ट दे रही थी अभी तक ये ट्रेंड लाइन, जिसका ब्रेकडाउन आज मार्केट ने किया है। तो काफ़ी अच्छी एक ही सपोर्ट की ट्रेंड लाइन थी, इसका ब्रेकडाउन हो चुका है। तो देखो इसका रीटेस्ट नहीं हुआ है, तो डेफिनेटली इसकी रीटेस्ट की रिक्वायरमेंट है हमें, और अगर मार्केट को नीचे आना है तो ये रीटेस्ट करने के लिए ऊपर की तरफ मूव कर सकता है, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा ट्रेड है, गैप डाउन या फ्लैट ओपन होकर नीचे की तरफ आता है, आपको इस हाई का ब्रेकआउट होने का वेट करना है। आज का जो मार्केट ने क्लोजिंग कैंडल दी है उसकी हम क्लोजिंग की बात कर रहे हैं, इसका ब्रेकआउट होता है कॉल साइड तक जा पाएंगे, 45,553 तक का टारगेट का लेवल रहेगा। पुट साइड के लिए दोस्तों मार्केट में जब ये लो टूटेगा, ये ध्यान रखिए 44,718, ओके, अगर मार्केट ये लो तोड़ देता है तो बहुत ज़्यादा पुट साइड की तरफ एग्रेसिवली आपको नहीं जाना है। आपका नेक्स्ट टारगेट का लेवल 44,537 तक का ही रहने वाला है, ओके। ऐसा क्यों? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट का लेवल है दोस्तों, क्योंकि अब हमें मार्केट में दिख रहा है कुछ पैटर्न। अगर हम यहाँ पे मार्क कर लें, देखिए एक जोन जो कि काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर दिखेगा, ये देखिए काफ़ी अच्छा जोन है दोस्तों। अगर आप देखेंगे मार्केट यहाँ रिजेक्शन ले रहा था और अगर कल मार्केट नीचे की तरफ आ जाता है और इस जोन पे आके सपोर्ट लेता है तो देखिए अभी कंफर्मेशन नहीं है, जैसा हम आपको हाईलाइट दिखा रहे हैं कि ऐसा हो सकता है, तो यहाँ पर आपको बनता हुआ दिख सकता है एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न, ठीक है। ये चीज़ का फॉर्मेशन यहाँ पर आपको आने वाले टाइम में दिख सकता है। तो इसके बेस पे दोस्तों ये सपोर्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है 44,573 के आसपास। तो अगर कल मार्केट आपको यहाँ पर मिलता है तो यहाँ पर बुक कर लीजिएगा ट्रेड। अगर इसके नीचे रीटेस्ट होकर सस्टेन हो तभी जाइएगा, क्योंकि यहाँ पर ट्रैप करके मार्केट को ऊपर की तरफ घुमाया जा सकता है, ठीक है। तो ये ओवरऑल एनालिसिस है दोस्तों अपना Banknifty का। अगर हम यहाँ पर बात करें इसके ओ आई डेटा की, तो ओ आई डेटा अगर हम यहाँ पर देखेंगे Banknifty का दोस्तों, तो पीसीआर वैल्यू अगर हम देखें यहाँ पर तो 0.57 बहुत ज़्यादा नेगेटिव है। अगर कॉल साइड का ओ आई डेटा देखेंगे तो 46,000 एंड पुट साइड अगर हम देखें सबसे हाईएस्ट तो ऑलमोस्ट 44,500, मतलब 1500 पॉइंट की रेंज दोस्तों बहुत होती है, ओके। तो यहाँ पर अगर हम आ जाएंगे तो 46,000 कहाँ है हमारा, काफ़ी ऊपर डिस्टेंस पर है 46,000, मतलब ऑलमोस्ट दोस्तों ये लेवल पर है, ठीक है, ये लेवल पर है ऑलमोस्ट हमारा 46,000। अगर हम 45,500, 44,500 देखें तो ये हमारा लेवल है जो कि हम डिस्कस कर रहे हैं आपके साथ। ये लेवल बहुत ही अच्छा सपोर्ट का लेवल है और यहाँ से मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ उठ सकता है, ओके।
आगे बढ़ेंगे दोस्तों और बात करेंगे अब हम finnifty की। ओके एवरीवन, तो ये finnifty का चार्ट पैटर्न है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको एक इनडिसाइसिव कैंडल दिखेगी जिसके बेस पे कोई ट्रेड यहाँ पर नहीं किया जा सकता, बहुत एग्रेसिवली पुट साइड या फिर कॉल साइड की तरफ, ठीक है। अब यहाँ पे अगर अपने चैनल पे पहली बार आए दोस्तों तो फिर से एक बार finnifty का भी यहाँ पर चार्ट पैटर्न देख लीजिए। यहाँ पे भी एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन है जिसका आज ब्रेकडाउन हुआ है। ओके, तो अभी हमें ट्रेड कैसे करना है, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आ जाएंगे और सेम स्ट्रैटेजी है दोस्तों, बहुत कॉम्प्लिकेशन नहीं रखना है मार्केट में, ठीक है। यहाँ पे सेम स्ट्रैटेजी है। अगर आप देखेंगे, ये देखिए, ये लो मार्क कर लेंगे जो कि अपना 19,957 के अराउंड है। और यहाँ पर अगर आप कैंडल स्टिक पैटर्न देखेंगे तो 3 वाइट सोल्जर का पैटर्न है, ठीक है। मार्केट में दोस्तों कल मार्केट नीचे की तरफ आना चाहिए, थोड़ा सा नीचे आके ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है, इस पैटर्न के ऊपर ब्रेकआउट होता है, आप कॉल साइड जा पाएंगे। और टारगेट का लेवल हम इस ट्रेंड लाइन तक का रख सकते हैं, इस ट्रेंड लाइन तक का बोल रहे हैं दोस्तों हम, ठीक है, ये ध्यान से सुन लेना। इस ट्रेंड लाइन तक का हमारा टारगेट का लेवल रहेगा जो कि नियर अबाउट अगर हम देखें तो लगभग 20,300 तक का हमारा टारगेट का लेवल रह सकता है finnifty के अंदर। ओके, तो अगर 20,100 का लेवल का ब्रेकआउट होता है तो आप कॉल साइड जा सकते हैं। डाउन साइड अगर आपको इनिशियल आवर्स में मिलता है मार्केट तो सिर्फ स्कैल्पिंग करके निकल जाए। उसके बाद अगर ये लो टूटता है 19,957 का, तो इसके बाद आपको ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करना है, देखिए इसके बाद आपको पड़ेगी रीटेस्ट की ज़रूरत। ओके, तो रीटेस्ट की ज़रूरत क्यों पड़ेगी, क्योंकि जैसे कि हमें banknifty में दिख रहा है सेम सिचुएशन यहाँ पर भी आप देख पाएंगे। ओके, तो यहाँ पर भी आपको दिखेगा एक kind of head and shoulder pattern का फॉर्मेशन, ये देखिए, ठीक है, बन सकता है दोस्तों। अभी हम ये नहीं कह रहे कि बन जाएगा, लेकिन बन सकता है और उसके बाद मार्केट ऐसे करके नीचे की तरफ आ सकता है, ठीक है। तो फिलहाल पैटर्न के अंदर आता हुआ दिख रहा है मार्केट, तो सतर्क रहना है हमें, ठीक है ना, अंधाधुंध अंधाधुंध मतलब अंधाधुंध ट्रेड नहीं करने हैं। ओके, तो यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखें, 19,957 बहुत अच्छा सपोर्ट का लेवल है। इसके नीचे अगर रीटेस्ट होकर सस्टेन हो तभी यहाँ पर आप पुट साइड जा पाएंगे। उस कंडीशन में जो आपका टारगेट का लेवल बनेगा इसमें वो बनेगा लगभग दोस्तों 19,748। ओके, अगर हम इसका OI डेटा देख लेंगे तो यहाँ पर finnifty के अंदर आ जाएंगे हम, एंड finnifty में अगर हम देखेंगे PCR value 0.65 which is negative, और अगर कॉल साइड के OI डेटा देखेंगे 20,200 एंड पुट साइड अगर हम देखेंगे तो 20,000, मतलब 200 पॉइंट की हमारे पास रेंज है। तो अगर हम 20,200 देखें दोस्तों तो ऑलमोस्ट हमारा जो टारगेट का लेवल है वो लगभग यहाँ दिखा रहा है, जो कि हमारा आज की ओपनिंग के आसपास, ठीक है। और पुट साइड अगर हम देखें 20,000 तो यही लेवल है अपना जो ट्रैप का है दोस्तों, यही लेवल, ठीक है, यहाँ पर ही आप फंस सकते हैं। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है।